अनया पांडे ने बताए स्टार किड होने के नकसान बोली कोई आप पर बॉलेवुड में अपनी पहली ही फिल्म से खास पहचान बनाने वाली अनया पांडे आज सभी की फेवरेट लिस्ट में शुमार हो चुकी है छोटी सी उम्र में ही फिल्म में करकरण जहर की फिल्म स्टूडेंट अफ दय यर दो से बॉलेवुड में डेव्यू करने अनया पांडे ने अब स्टार किड होने के फायदे और नुकसान बताए है उनका कहना है कि हाला कि उनकी जिन्दगी इस फिल्म के बाद से बदल गई है लेकिन वे एक नॉर्मल्टी नेजर के जैसा बरताव करने की कोशिश करती है 20 वर्षिय अभिनेत्री ने INS को बताया मेरे स्टूडिंट अफ दे यर दो करने के बाद जिन्दगी अवश्य ही बदल गई है अब लोग मुझे ज़ादा पहचाने लगे हैं लगता है कि अब आपने एक नाम कमाया है लेकिन मैं जितना हो सके सामान लिबरताव करने की कोशिश करती हूँ मैं एक नॉर्मल्टी नेजर की तरह रहने की कोशिश करती हूँ जो कि मैं हूँ मैं अपने परिवार और दोस्तों संग घूमने जाती हूँ मैं जितना हो सके नॉर्मल चीजों को करने की कोशिश करती हूँ अनया मशूर एक्टर चंकी पांडी की बेटी है उनका कहना है कि एक एक्टर के घर में पैदा होने का उन्हें सौभा गिमिला जिससे बॉलिवुड में उनका सफर काफी सहच जहा हाला कि अनया का मानना है कि स्टार कीड होने से बॉलिवुड में एंट्री तो आसानी से मिल जाती है लेकिन अगर आप का बिल नहीं है तो कोई आप पर पैसा नहीं लगाएगा आने वाले समय में अनया अभिनेता कार्तिक आरेंसंग पती पतनी और वो में नजराएंगी अनया अपने पिता के साथ भी काम करना चाहती है अनया ने कहा मैं एक ऐसे ओफर का इंतरदार कर रही हूँ जहां मुझे अपने पिता के साथ काम करने का मौका मिले मुझे उमीद है कि कोई हमें साथ में किसी फिल्म का उफर दे अगर कोई सुन रहा है तो फ्ली जैसा कीजिए पती, पत्नी और वो साल 1978 में आई बी आर चोपडा की फिल्म की रीमेक है इस नए संस करण का नाम भी पुरानी फिल्म के नाम पर ही रखा गया है कार्तिक फिल्म में उस किर्दार को निभाएंगे जिसे संजीव कुमार ने निभाया था भुमी पेडने कर पत्नी के किर्दार में नजर आएंगी जिसे विद्या सिनहा ने निभाया था और अनया फिल्म में वो की भूमिक आने भा रही हैं जिसे ओरिजिनल फिल्म में रन जीता ने अदा किया था इसके नर्देशक मुद्दसर अजीज हैं यह फिल्म अगले साल 10 जनवरी को रिलीज होगी